राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको ज्येष्ठ मास के महात्म्य का सातवां अध्याय सुनाने जा रही हूँ। अब तक हमने छह अध्याय सुने हैं। आशा करती हूँ आपको सभी अध्याय अच्छे लग रहे होंगे। अगर आपको यह अध्याय अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी ज्येष्ठ मास के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो। आइए बिना समय गवाए अब हम ज्येष्ठ मास का सातवां अध्याय सुनते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस अध्याय में हम क्या सुनेंगे। ज्येष्ठ मास के सातवें अध्याय में हम व्रतों उपवास वर्णन का महात्म्य सुनेंगे, उसके बाद एक पौराणिक कहानी सुनेंगे और अंत में भगवान महादेव जी की आरती सुनेंगे। आइए सबसे पहले हम ज्येष्ठ मास का सातवां अध्याय सुनते हैं। सभी ऋषि मुनि स्कंद मुनि से बोले कि हे मुनिवर, आपने ज्येष्ठ मास का महात्म्य सुनाया, हम कृतकृत्य हो रहे हैं, हमारा जीवन सफल हो गया। आज हमें ज्येष्ठ मास का महात्म्य आपके मुखारबिंद से सुनने को मिल रहा है। हे मुनिवर, अब आप हमें यह बताइए कि ज्येष्ठ मास की तिथियों में और कौन कौन सी तिथियां श्रेष्ठ है और उनका क्या विधान है, आप हमें विस्तार से सुनाइए। तब स्कंद मुनि बोले कि हे ऋषियों, ज्येष्ठ मास का महात्म्य सुनने से मनुष्य के जीवन भर के समस्त पाप धुल जाते हैं और वह मनुष्य फिर से गर्भ में दोबारा जन्म नहीं पाता। वह इस जीवन में समस्त सुख भोग कर मरने के बाद विष्णुलोक में चिरकाल तक आनंद सुख पाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। हे ऋषियों, इस मास में उपवास करने से विष्णु भगवान बहुत जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। ज्येष्ठ मास में पूरे महीने एक समय शाकाहारी भोजन करके व्रत धारण करता है, उस मनुष्य को पूरे साल उपवास करने जितना फल मिल जाता है। हे ऋषियों, ज्येष्ठ मास में सुबह किसी तालाब में स्नान करके केले, बड़पीपल, आंकड़े के पेड़ को जो सींचता है और पूरे महीने व्रत करके कंद मूल फल खाता है, ब्रह्मचर्य का पालन करता है, जमीन पर सोता है, सत्य बोलता है, झूठ चोरी पर निंदा से बचता है, पूरे मास रात्रि जागरण करके भजन कीर्तन में समय बिताता है, वह मनुष्य कई अश्वमेध यज्ञ और राजसूय यज्ञ करने जितना फल पा लेता है। जो मनुष्य ज्येष्ठ मास की कृष्ण पक्ष की एकम से लेकर त्रयोदशी तक मद, लालच, लोभ, झूठ, मोह, माया को त्याग कर सच्ची लगन श्रद्धा भाव से व्रत धारण करता है, वह चौबीस एकादशी के व्रत को पाता है।
हे ऋषियों, अब मैं तुम्हें ज्येष्ठ मास में पूजन की विधि बताता हूँ। ज्येष्ठ मास में एक पाटे पर पीला कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की मूर्ति को स्थापित करें। फिर स्वर्ण, चांदी या मिट्टी का कलश स्थापित करें। कलश के ऊपर अशोक के पत्ते रखें, एक नारियल रखें, कलश के नीचे सप्त धान्य रखें, एक तांबे के लोटे में साफ जल भरकर रखें, चार द्वार से शोभित पुष्पों का मंडल बनावें, केले का स्तंभ बनावें, मंडल के मध्य में भगवान विष्णु को स्थापित करें, चंदन का टीका लगावें, पीले फूलों की माला विष्णु भगवान को पहनावें, माता लक्ष्मी को लाल गुलाब के फूलों की माला पहनावें, ऋतुफल, नारियल, धूप, दीपक, खीर, मिठाई, तुलसी दल, पान, सुपारी, इलायची, तांबूल, मावे की मिठाई का भोग लगावें। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की आरती करें। रोज रात्रि बारह बजे तक भजन कीर्तन, ढोल नगाड़े, पेटी मंजीरे बजाकर भजन नृत्य में अपना समय व्यतीत करें। फिर ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन पांच ब्राह्मणों का वरण करें और उन्हें अन्न, वस्त्र, रुपया दान में देवें। पुरुष सूक्त मंत्रों से सोलह आहुतियां देकर पुरुष सूक्त मंत्रों से सोलह आहुतियां, शक्कर, घी, दूध, दही, शहद देवें। एक सौ आठ आहुति खीर की देवें। अगर सामर्थ्यवान है तो पांच ब्राह्मणों को दूध देने वाली गाय बछड़ा सहित दान में देवें और उन्हें स्वादिष्ट भोजन करावें। फिर दक्षिणा देकर पांव छूकर आशीर्वाद लेवें तथा दस प्रकार के जो दान है वे भी देवें और अपनी शक्ति के अनुसार ब्राह्मण को स्वादिष्ट भोजन करावें तथा दक्षिणा देकर हाथ जोड़कर प्रणाम करें। दो वस्त्रों से भूषित जो विष्णु की प्रतिमा है वह अपने गुरु को यह मंत्र पढ़ कर देवें। वह मंत्र इस प्रकार है: हे केशव भगवान, आप इस प्रतिमा को ग्रहण करें। देने और लेने वाले दोनों का उद्धार करता है केशव भगवान, ऐसे केशव भगवान को प्रणाम है। यह मंत्र बोलकर दक्षिणा सहित भगवान विष्णु की प्रतिमा कुटुंबी और श्रोतीय श्रेष्ठ ब्राह्मण को देकर व्रत का पारणा करें। जो मनुष्य जगती तल में इस दुर्लभ व्रत को करते हैं वे शोक और मोह से छूटकर मन वांछित फल को प्राप्त करते हैं। इस व्रत को तेरह साल तक करना चाहिए। अगर व्रत की संपूर्ण सिद्धियां प्राप्त करनी है तो व्रत का उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन में तेरह ब्राह्मणों को सपत्नीक भोजन करावें, वस्त्र आभूषण, अन्न वस्त्र रुपया दान में दें और उन्हें दूध देने वाली तेरह गायें बछड़ा सहित दान में देवें। चांदी की प्रतिमा अपने गुरु को या फिर किसी योग्य ब्राह्मण को देकर व्रत का पारण करें और अगर सामर्थ्य है तो भूमि का दान जरूर करें। जो मनुष्य ऐसा करता है उसके आगे पिछली सात पीढ़ियों को कभी कोई रोग दोष गरीबी नहीं देखनी पड़ती। उसके पितर स्वर्ग में सुधा का पान करते हैं, उनको कभी पितृदोष नहीं सताता।
ऋषि मुनि आगे बोले कि हे स्कंद मुनि जी, ज्येष्ठ मास में केले के पेड़ को सींचने की कथा क्या है, हम वह भी सुनना चाहते हैं। कृपा करके आप हमें उस कथा का भी श्रवण करवाइए कि ज्येष्ठ मास में केले के पेड़ को सींचने का क्या फल मिलता है। तब स्कंद मुनि ऋषि मुनियों से बोले कि हे ऋषि मुनियों, एक अन्य सत्य कथा सुनाता हूँ। एक बार एक प्रतापी राजा था, उसके दो रानियां थी। बड़ी रानी बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की और दयालु और मिलनसार स्वभाव की थी, जबकि छोटी रानी बड़ी ही चालाक, कुटीर और लालची स्वभाव की थी। राजा को दोनों ही रानियों से स्नेह था। छोटी रानी कोई व्रत उपवास दान पुण्य नहीं करती थी, जबकि बड़ी रानी सब तरह के व्रत उपवास और दान पुण्य करती थी। बड़ी रानी हर साल ज्येष्ठ मास के महीने में जल्दी उठकर स्नान आदि करके केले के पेड़ को सींचती, दियाबाती करती और पूजा करती थी। तब एक बार की बात है, जब ज्येष्ठ का महीना आया तो बड़ी रानी का मन हुआ कि मैं भी जोड़े से ज्येष्ठ मास का स्नान करूं, केले के पेड़ की पूजा करूं। तब उसने अपने मन की बात राजा को बताई। राजा ने इसे स्वीकार कर लिया। तब राजा ने छोटी रानी से भी पूछा कि हे रानी, मैं बड़ी रानी के साथ एक महीने के लिए ज्येष्ठ मास में व्रत उपवास पूजा पाठ करने के लिए नर्मदा घाट पर जा रहा हूँ, क्या तुम भी हमारे साथ चलोगी? लेकिन छोटी रानी ने इनकार कर दिया। महाराज, राज्य में किसी का रहना जरूरी है, अगर कोई बात हो जाती है तो मैं देख लूंगी, इसलिए आप हो आइए। तब राजा और बड़ी रानी पूरे ज्येष्ठ मास में नर्मदा के तट पर स्नान पूजा पाठ करने लगे और रोज केले के पेड़ की पूजा करने लगे, व्रत करने लगे और सुबह शाम दियाबाती करने लगे। इस तरह उनका समय व्यतीत होने लगा। जब ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा तिथि आई तो राजा रानी ने महल में आकर ज्येष्ठ मास के स्नान और व्रत का उद्यापन किया। पूरी नगरी को भोजन के लिए आमंत्रित किया। ब्राह्मणों, गरीबों, जरूरतमंदों को खूब दान पुण्य किया। इस तरह समय व्यतीत होने लगा। हे ऋषि मुनियों, छोटी रानी ने ज्येष्ठ मास का निरादर किया तो उसे कोढ़ हो गया। छोटी रानी के कोढ़ हो जाने के बाद भी बड़ी रानी ने उसकी खूब सेवा पानी करी। इस तरह समय व्यतीत होने लगा। जब वे सभी वृद्धावस्था को प्राप्त हो गए तब उनकी मृत्यु के बाद बड़ी रानी व राजा को मरने के बाद स्वर्ग मिला, लेकिन छोटी रानी को नरक की पीड़ा झेलनी पड़ी। हे ऋषि मुनियों, ये मैंने तुम्हें ज्येष्ठ मास में स्नान तथा केले के पेड़ को सींचने के पुण्यफल वाली सत्य कथा सुनाई है। आइए इस अध्याय में हम राधे राधे नाम का टका वाली एक पौराणिक कहानी सुनते हैं। यह कहानी पुराने जमाने की है। उस जमाने की है जब दुनिया में टका चलता था। उस समय एक पैसे में घी, तेल, शक्कर आता था। तब लोगों की एक महीने की कमाई 20 से 25 रुपए हुआ करती थी। यह कहानी भी उसी जमाने की है।
एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव का नाम शेरगढ़ था। उस गांव में एक ब्राह्मण और ब्राह्मणी अपने एक पुत्र के साथ रहते थे। ब्राह्मण ब्राह्मणी का नित्य का नियम था कि वह रोज एक टका देकर राधे राधे बोला करते थे। वो दोनों सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करके घर के बाहर राधा दामोदर जी के मंदिर में दर्शन करने के लिए जाते। मंदिर और मंदिर के रास्ते में उन्हें जो सबसे पहले मिलता वे उसे राधे राधे कहते और एक टका देते। फिर वह राधा दामोदर जी के मंदिर के दर्शन करके घर आते, उसके बाद ही अन्न जल ग्रहण करते थे। अब ब्राह्मण की मृत्यु हो चुकी थी, बेटे का विवाह हो चुका था। ब्राह्मणी मैना देवी वृद्धावस्था को प्राप्त हो चुकी थी, अब वह भी बीमार रहती थी, लेकिन उसने राधे राधे नाम का टका देने का नियम जारी रखा। एक दिन जब मैना देवी ने शाम के समय अपने बेटे से कहा कि बेटा शामू, मुझे एक टका दे दे, तुम सुबह देर से उठते हो और मैं मंदिर जल्दी जाती हूँ। बेटे ने अपनी माँ को एक टका दे दिया। उस रात्रि को बहू ने अपने पति के कान भर दिए कि आपकी माँ रोज रोज एक टका देती है, हमारे क्या पैसों की खान लगी है, हमें भी हमारे बच्चों के लिए धन जमा करना है। तुम अकेले कमाने वाले हो, तुम कल से अपनी माँ को पैसा देना बंद कर दो, तुम कल से अपनी माँ को मना कर दो। पूरी उम्र तो हो गई है इन्हें ये नियम रखते हुए। क्या हुआ? क्या हमें औलाद सुख मिला? क्या तुम्हें अच्छी नौकरी मिली? सब किस्मत की बात है। दूसरे दिन शाम को माँ ने वापस बेटे से एक टका मांगा। उस दिन बेटे ने कहा कि माँ, अब तुम यह टका देना बंद कर दो, मेरी कमाई भी कौन सी ज़्यादा है, मुझे भी कुछ पैसा बचाना है ताकि तुम्हारी दवाई पानी हो सके और परिवार का मैं ठीक से भरण पोषण कर सकूं। उस दिन उसकी माँ दुखी हो गई। उसने सिर्फ दुखी मन से यह कहा कि बेटा, अगर तेरे एक टका देने से तेरा धन जुड़ता है तो तू जोड़ ले। उस रात्रि को ब्राह्मणी मैना देवी को नींद नहीं आई। वह सोच में पड़ गई कि उसके पति ने कहा था कि भगवान मेरे बाद भी तू यह नियम सदा रखना, लेकिन मैना देवी समझ गई कि आज उसका नियम टूट जाएगा। फिर उसकी आंख लग गई। तभी भगवान राधा कृष्ण ने बुढ़िया को स्वप्न में आकर दर्शन दिया कि बुढ़िया माई, तू क्यों चिंता में है? तेरे एक बेटे ने मना कर दिया, लेकिन तेरा यह बेटा तुझे रोज एक टका देगा। अब तुझे रोज तुलसी क्यारी में एक टका पड़ा मिलेगा। तू अपना यह नियम सदा रख। सुबह मैना देवी सोकर उठी तो उसे स्वप्न वाली बात याद आई। ज्येष्ठ का महीना चल रहा था। उस दिन बहुत तेज गर्मी थी। उसने देखा बहू अभी उठी नहीं थी, बेटा भी सो रहा था।
उसने स्नान किया और तुलसी क्यारे के पास गई तो अभी थोड़ा थोड़ा अंधेरा हो रहा था। मैना देवी ने तुलसी क्यारे में हाथ फेर कर देखा तो उसे वहां एक टका पड़ा हुआ मिला। उसे बहुत खुशी हुई। वह मनी मन भगवान श्री राधा कृष्ण को जुग जुग जियो बेटा, जुग जुग जियो बेटा का आशीर्वाद देने लगी। उसने एक टका उठाया, अपने साड़ी के पल्लू में बांधा, चप्पल पहनी और राधा कृष्ण के मंदिर में दर्शन करने के लिए चल दी। उस दिन रास्ते में उसे कोई नहीं मिला। मंदिर की सीढ़ी पर एक फूल बेचने वाली बुढ़िया माई बैठी मिली। मैना देवी ने उस मालन को राधे राधे जय श्री कृष्णा कहा और टका दे दिया। बदले में मालन ने भी राधे राधे जय श्री कृष्णा कहा और टका ले लिया। अब मैना देवी रोज सुबह बेटा बहू के उठने से पहले उठती, नहाती धोती और तुलसी क्यारे में से एक टका उठाती, मंदिर जाती। जो भी उसे सबसे पहले मिलता उसे राधे राधे जय श्री कृष्णा कहती और एक टका दे देती और भगवान राधा कृष्ण जी के मंदिर में दर्शन करके घर आ जाती। इस तरह ज्येष्ठ का महीना निकल गया। इस तरह पूरे ज्येष्ठ मास में उसने अपना यह नियम टूटने नहीं दिया। कभी उसने वह टका जमींदारनी को दिया तो कभी पंडितानी को, कभी पनिहारिन को तो कभी मालन को दिया। इस तरह वह रोज एक टका देती रही। इधर घर पर बहू ने अपने पति से कहा कि देखो, हमने एक एक टका करके कितने सारे पैसे बचा लिए, आपकी माँ के तो कुछ फर्क भी नहीं पड़ा। वह तो पहले भी खुश थी और अभी भी खुश है, रोज मंदिर जाती है, खाना खाती है। तभी उसका पति बोला कि अरे भगवान, जब मैं अपनी माँ को रोज एक टका देता था तो महीने के अंत में कुछ रुपए बचा लेता था, लेकिन इस बार तो मेरी पूरी जेब ही खाली है, मैंने तो कुछ भी नहीं बचाया। पत्नी बोली कि क्या कहते हो, इस महीने में तो पैसे बचने चाहिए थे। उसकी माँ यह सब सुन रही थी, लेकिन वह कुछ नहीं बोली। उधर गांव भर में ब्राह्मणी मैना देवी की चर्चा होने लगी कि मैना देवी राधे राधे जय श्री कृष्णा के नाम का जो टका देती है वह सोने का टका होता है और खरा सोना होता है। ऐसा सोना तो या तो किसी राजा महाराजा के पास मिलेगा या फिर किसी सोने चांदी या जेवर बनाने वाले के पास मिलता होगा। तब एक दिन मैना देवी की बहू जब पनघट पर पानी भरने गई तो वहां बहुत सी औरतें इसी बात की चर्चा कर रही थी। उनमें से एक पनिहारी ने मैना देवी की बहू से कहा कि अरे बहू, तेरी सास के पास कितने सोने के सिक्के हैं जो वह गांव भर में राधे राधे जय श्री कृष्णा के नाम से सोने का टका बांटती फिर रही है। फिर उस पनिहारी ने अपने सोने का टका दिखाया जो ब्राह्मणी मैना देवी ने उसे राधे राधे जय श्री कृष्णा बोल कर दिया था।
ब्राह्मणी की बहू कुछ नहीं बोली, वह उसी समय घर आई। उस दिन मैना देवी के बेटे के कान में भी यह बात पड़ी तो वह भी काम पर नहीं गया और घर आया। दोनों बेटा बहू ने अपनी माँ से कुछ नहीं पूछा। दोनों ने निश्चय किया कि जरूर माँ के पास सोने के सिक्कों का भरा हुआ कलश है। माँ उसी में से सिक्के निकाल निकाल कर सभी को देती फिर रही है। हमें माँ की निगरानी करनी होगी। रात भर दोनों बेटा बहू जागते रहे, लेकिन सुबह होते ही उन्हें गहरी नींद आ गई। जब वे उठे तब तक उनकी माँ मंदिर जाकर आ चुकी थी। फिर उन दोनों ने बारी बारी से पहरा देने का निर्णय किया। पहले बेटा सोया तो बहू जागती रही। आधी रात्रि के बाद बहू सो गई तो बेटा जागता रहा। लेकिन भगवान श्री राधा कृष्ण ने ऐसी माया रची कि बुढ़िया माई के जैसे ही उठने का समय हुआ, बेटा बहू को गहरी नींद आ गई। जब तक बेटा बहू सोकर उठे, बुढ़िया माई मंदिर जाकर घर आ चुकी थी। उस दिन उन्होंने निगरानी करने का विचार छोड़ दिया। दोनों बेटा बहू ने निश्चय किया कि हम सुबह जल्दी उठकर चद्दर ओढ़कर मंदिर के रास्ते में जाकर बैठ जाएंगे और राधे राधे जय श्री कृष्णा के नाम का टका तो हम ही लेंगे। उस दिन भगवान राधा कृष्ण की कृपा से भगवान ने दोनों बेटा बहू को जगाए रखा। दोनों बेटा बहू तड़के उठकर चुपचाप मंदिर के रास्ते में चद्दर ओढ़ कर बैठ गए। ब्राह्मणी रोज की तरह सुबह उठी, नहाई धोई और तुलसी क्यारे में से टका लेने के लिए गई तो उस दिन उसे वहां दो टके मिले। ब्राह्मणी को आश्चर्य हुआ कि रोज तो एक टका मिलता था, आज दो टके कैसे पड़े हैं। ब्राह्मणी ने सोचा कि इसमें भी जरूर भगवान की ही कोई लीला होगी। ब्राह्मणी ने दोनों टके उठाए और मंदिर के रास्ते में चल दी। आधे रास्ते में उसे दो जने चद्दर ओढ़े हुए मिले। उस दिन थोड़ा अंधेरा ज्यादा था। ब्राह्मणी ने उन दोनों को राधे राधे जय श्री कृष्णा कहा और भगवान के नाम का टका उन दोनों को दे दिया। उन दोनों ने भी राधे राधे जय श्री कृष्णा कहा। उसके बाद ब्राह्मणी आगे बढ़ गई। तभी ब्राह्मणी को उन दोनों की आवाज कुछ जानी पहचानी लगी, लेकिन उसे मंदिर जाना था, भगवान के दर्शन करने थे तो वह मंदिर चली गई। उधर दोनों बेटा बहू घर आए। घर आकर उन्होंने टका देखा तो वह सच में सोने का टका निकला। ब्राह्मणी भगवान के दर्शन करके घर आई तो बेटा बहू दरवाजे पर टकटकी लगाए बैठे हुए थे। वे उसी का इंतजार कर रहे थे। आते ही उन दोनों ने एक ही बात अपनी माँ से पूछी कि माँ, आप जो रोज भगवान के नाम का टका देती हो, इतने सारे सोने के टके आपके पास कहाँ से आए? बुढ़िया माई ने पूरी सच्चाई बता दी। बुढ़िया माई ने यहाँ तक भी कहा कि मुझे तो मालूम ही नहीं कि यह सोने का टका है।
तभी दरवाजे पर राजा के पहरेदार आ गए। बुढ़िया के बेटे ने उनसे पूछा कि आप यहाँ किस लिए आए हैं? पहरेदार बुढ़िया के बेटे से बोले कि राजा का हुक्म हुआ है कि आपकी माँ को दरबार में पेश किया जाए, क्योंकि आपकी माँ रोज भगवान के नाम का टका देती है, वह सोने का टका है। आपकी माँ के पास इतने सारे सोने के टके कहाँ से आए? राजा को वही पूछताछ करनी है। तब बेटा बहू अपनी माँ को लेकर राजा के दरबार में पहुँचे। तब राजा ने बुढ़िया माई से पूछा कि अरे बुढ़िया माई, सच सच बता, तेरे पास इतने सारे सोने के सिक्के कहाँ से आए? चोरी करी, डाका डाला, क्या किया? तब ब्राह्मणी मैना देवी ने राजा को पूरी सच्चाई बताई कि मैंने और मेरे दिवंगत पति ने रोज भगवान राधा कृष्ण के नाम का टका देने का नियम लिया था, लेकिन एक दिन मेरे बेटा बहू ने टका देने से मना कर दिया। उस रात को मैं बहुत दुखी थी। तब भगवान राधा कृष्ण ने मुझे स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि बुढ़िया माई, तुझे रोज एक टका तुलसी क्यारे में पड़ा हुआ मिलेगा, तू अपना नियम बनाए रख। दूसरे दिन से रोज मुझे एक टका तुलसी क्यारे में पड़ा हुआ मिलने लगा। मैं रोज राधे राधे जय श्री कृष्णा बोलकर वही टका लोगों को देती रही। राजा जी, मुझे तो मालूम ही नहीं कि यह सोने का टका है। मुझे तो खुद आज आपके पहरेदार के आने से पहले मेरे बेटा बहू ने बताया। लेकिन राजा को बुढ़िया की बात पर विश्वास नहीं हुआ। राजा ने बुढ़िया के तुलसी क्यारे को उठाकर खुद के महल में मंगवा लिया। दूसरे दिन बुढ़िया माई जब सोकर उठी तो उसे फिर से तुलसी की मिट्टी में वही सोने का टका पड़ा हुआ मिला। बुढ़िया ने अपना धर्म निभाया। उधर राजा को स्वप्न में भगवान राधा कृष्ण ने दर्शन देकर कहा कि हे राजन, तूने बुढ़िया का तुलसी क्यारा महल में मंगवाकर अच्छा नहीं किया। तुम उस बुढ़िया का तुलसी क्यारा वापस उसके आंगन में रखवा दो, नहीं तो मैं तुम्हारा सारा वैभव नष्ट कर दूंगा। दूसरे दिन राजा ने अपने स्वप्न वाली बात दरबार में सुनाई। तब राजा के पुरोहित ने राजा से कहा कि हे महाराज, उस ब्राह्मणी के सत का फल उसे मिला है। आप उनका तुलसी क्यारा पूरी इज्जत और आदर के साथ वापस उसके घर भिजवा दीजिए। तब राजा ने खूब सारा धन और दौलत देकर बुढ़िया का तुलसी क्यारा वापस उसके आंगन में भिजवा दिया। और राजा ने पूरे नगर में यह ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को भगवान के नाम का टका देना चाहिए। उस दिन से राजा रानी ने भी भगवान राधा कृष्ण के नाम का टका देने का नियम ले लिया। हे राधा कृष्ण भगवान, जैसे आपने बुढ़िया माई का भगवान का टका देने का नियम रखा, वैसे सबका रखना, कहानी कहने वाले का, सुनने वाले का और हुकारा भरने वाले का। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे।
ज्येष्ठ मास में सभी कथा कहानियों के साथ में भगवान महादेव की आरती जरूर बोलनी चाहिए, तभी ज्येष्ठ मास के महात्म्य को सुनने का फल प्राप्त होता है। आइए अब हम ज्येष्ठ मास में भगवान महादेव की आरती बोलते हैं। आप भी मेरे साथ इस आरती को बोलिए। ओम जय शिव ओंकारा, स्वामी हर शिव ओंकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव अर्धांगी धारा। ओम हर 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 महादेव, एकानन चतुरानन पंचानन राजे, शिव पंचानन राजे, हंसासन गरुड़ासन वृषवाहन साजे। ओम हर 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 महादेव। दो भुज चार चतुर्भुज दस भुज के सोवे, शिव दस भुज के सोवे, तीनों रूप निरखता त्रिभुवन जन मोहे। ओम हर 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 महादेव। अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी, शिव मुंडमाला धारी, त्रिपुरारी रमुरारी कर कमला धारी। ओम हर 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 महादेव। श्वेतांबर पीतांबर बादांबर अंगे, शिव बादांबर अंगे, सनकादिक ब्रह्मादिक भूतादिक संगे। ओम हर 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 महादेव। करके मध्य कमंडल चक्र त्रिशूल धरता, शिव चक्र त्रिशूल धरता, सुख करता दुख हरता जग पालन करता। ओम हर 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 महादेव। चौसठ योगिनी गावत न्यत करत भेरू, शिव न्यत करत भेरू, बाजत ताल मृदंगा अर बाजत डमरू। ओम हर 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 महादेव। लक्ष्मी वर सावित्री पार्वती संगे, शिव पार्वती संगे, अर्धांगी गायत्री सिर सोहे गंगे। ओम हर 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 महादेव। काशी में विश्वनाथ विराजे, नंदो ब्रह्मचारी शिव नंदो ब्रह्मचारी, नितुट दर्शन पाऊं नितुट भोग लगाऊं, महिमा अति भारी। ओम हर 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 महादेव। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका, शिव जानत अविवेका, प्रणवाक्षर के मध्य ये तीनों एका। ओम हर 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 महादेव। त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई जन गावे, शिव जो कोई जन गावे, कहत शिवानंद स्वामी मन वांछित फल पावे। ओम हर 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 महादेव। ओम जय शिव ओंकारा, बोले हर शिव ओंकारा, बोले पार्वती का प्यारा, बोले ओढ़त मृग छाला, बोले बरसत जल धारा, बोले पीवत भंग प्याला, बोले पहनत मुंड माला, बोले भोलेनाथ सदा शिव, काशी विश्वनाथ सदा शिव, पार्वती का प्यारा। ओम हर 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 महादेव।
इस, इस तरह आज हमने ज्येष्ठ मास के महात्म्य का सातवां अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।